नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनसीईआरटी के इस लाइव इंटरेक्टिव सेशन में। आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर नाइन पर। ई विद्या चैनल नंबर नाइन से जब आप जुड़ते हैं तब आप अपने सवालों के साथ हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा मेल एड्रेस रहेगा D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. आप अपना कोई भी प्रश्न हमें फ़ोन कर कर भी पूछ सकते हैं। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, ये है double eight double zero double four zero double five nine. मैं सृजन राजपूत आज के सत्र में आपके साथ रहूंगी। हम पढ़ने जा रहे हैं बच्चों Social Science और विषय रहेगा हमारा Constitutional Design। संविधान सृजन, संविधान रचना निर्माण पर बात करेंगे हम डॉक्टर सविता सागर से। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं पॉलिटिकल साइंस DESS NCERT नई दिल्ली से। सविता मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते मैम।
जी नमस्कार मैम। तो हम पढ़ेंगे बच्चों संविधान की रचना, Constitutional Design Class नाइन का ये विषय रहेगा आपकी टेक्स्ट बुक डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स से चैप्टर नंबर टू। तो मैम आपसे जानना चाहेंगे संविधान क्या है और हमें क्यों इसकी ज़रूरत है, इसकी रचना से जुड़े प्रश्न हमारे बच्चों के मन में है। चलिए इनके जवाब के साथ हम आज के सत्र को शुरू करते हैं। जी मैम।
धन्यवाद मैम। जो आज का हमारा विषय है संविधान निर्माण, जैसे कि आपने क्वेश्चन किया संविधान क्या है। संविधान निर्माण को जानने से पहले संविधान की डेफिनेशन हमें पता होना चाहिए कि संविधान है क्या।
जी।
संविधान वो बुनियादी सिद्धांतों का एक समुच्चय है जो राज्य का निर्माण कैसे होता है, किस प्रकार राज्य की शक्तियाँ निहित होती हैं और राज्य की शक्तियाँ कौन प्रदान करता है।
जी।
और ये भी हम देखते हैं मैडम कि अ, किस तरीके से जो संविधान का जो जिसे हम बोल सकते हैं कि नियम है, कानून है, कानूनी दस्तावेज है, जो कि हमारी प्रत्येक दैनिक लाइफ में हम देख सकते हैं कि संविधान नियमों की हमें ज़रूरत होती है। आप अ, अगर आप देखें कि आप सुबह उठते हैं, अगर सुबह नहीं उठे तो आप ऑफिस टाइम पर नहीं पहुंच सकते। और स्टूडेंट्स जो स्कूल जाते हैं, अगर वो सुबह ना उठें और बाहर जाते ही ऑफिस, जो हम देखते हैं बाहर जाते हैं हम क्या देखते हैं, नियम देखते हैं सड़कों पर, कौन सा नियम होता है, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना।
जी।
अब ट्रैफिक रूल्स को अगर फॉलो नहीं किया जाए तो क्या होगा, अव्यवस्था होगी। तो नियमों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है।
जी।
तो जब हम देखते हैं कि एक नॉर्मल लाइफ को भी हमें चलाने के लिए नियमों की ज़रूरत पड़ती है, तो एक देश को चलाने के लिए हमें नियमों की आवश्यकता अवश्य होती है।
जी। जी।
तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इस सेशन में आ, हम इस पर ही चर्चा करेंगे कि संविधान होता क्या है, हमें why do we need it.
Yes ma'am.
तो इस तरीके से अगर देखा जाए कि संविधान क्या है,
जी।
संविधान, what is constitution? Set of rules, supreme law of the democracy, determines the relationship among people living in territory, relationship between people and government.
ji.
तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक सेट ऑफ रूल्स है और ये रूल्स कैसे हो सकते हैं, ये लिखित भी हो सकते हैं, अलिखित भी हो सकते हैं, रिटर्न भी और अनरिटर्न भी।
जी। हम्म।
और supreme law of the democracy, democracy में जब हम कॉन्स्टिट्यूशन संविधान की बात करते हैं तो ये एक सुप्रीम लॉ होता है, कोई भी शासक अपनी मनमानी नहीं कर सकता, उसको सर्टेन रूल्स फॉलो करने होते हैं।
जी।
Determines the relationship among people and people living in territory, उस टेरिटरी में रहने वाले जो लोग हैं उनके बीच के उनके बीच के संबंध कैसे होंगे, उनके क्या नागरिक अधिकार होंगे, ये भी हमें कॉन्स्टिट्यूशन से पता चलता है। और यही कॉन्स्टिट्यूशन है, relationship between people and government, सरकार और लोगों के बीच के संबंध भी हमें कॉन्स्टिट्यूशन से पता चलते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो ये कॉन्स्टिट्यूशन एक कानूनी दस्तावेज है जो ये निर्धारित करता है कि किस तरीके से कोई भी राज्य शासन करता है, उसकी शक्तियाँ क्या हैं, और उसकी शक्तियों और सिर्फ शक्तियों को नहीं बताता बल्कि उस शक्तियों पर क्या सीमाएं हैं ये भी हम देखते हैं कि वो सीमाएं भी बताता है कि ऐसा ना हो कि कोई अपनी मनमानी करने लग जाए, तो उसकी शक्तियों पर भी सीमाएं ये कॉन्स्टिट्यूशन ही बताता है।
जी। जी।
तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे आ, हमारे लाइफ का भी, और हम कह सकते हैं कि देश में किसी भी देश के शासन को चलाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
जी।
इसका एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं साउथ अफ्रीका के डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन वहाँ पर किस तरीके से आया।
जी।
साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल हम इधर इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि वो वर्ल्ड का सबसे फाइन कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है, और इसको ये किस तरीके से आया अस्तित्व में, और इस इससे हम आपका जो क्वेश्चन है कि why do we need a constitution, कि संविधान की ज़रूरत क्यों है, इससे हमें पता चल जाएगा कि क्यों ज़रूरत है हमें।
जी। हम्म।
इधर आप देखिए एक आपको फेस नज़र आ रहा है, बहुत ही चर्चित फेस है ये, नेल्सन मंडेला।
जी। जी।
ये एक एक्टिविस्ट रहे हैं, anti apartheid activist, raised voice against the apartheid system.
हम्म।
और इन्होंने एक अपार्थाइड सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है रंग भेद की नीति का, जो वाइट पीपल के द्वारा उधर इम्पोज किया गया, और जिसके चलते जब इन नेल्सन मंडेला ने उधर विरोध किया तो उनको 28 इयर्स की लाइफ इम्प्रिजनमेंट हो गया।
जी। हम्म।
तो ये देखिए कि 28 इयर्स का बहुत लंबा टाइम होता है जो इनको जीवन पूरा उधर कारावास में बिताना पड़ा। तो ऐसा क्या था कि उनको इतना लंबा टाइम बिताना पड़ा, ऐसा क्या रंग भेद की नीति थी?
तो इधर हम देखते हैं कि रंग भेद की नीति है क्या,
जी।
What is the apartheid system.
जी। अ, मैम मुझे लगता है हमारे सभी स्टूडेंट्स भी ये जानना चाहेंगे, जब आप साउथ अफ्रीका के संविधान से जुड़ी आपने ये बात छेड़ी है, ऐसे में सव-, अ, साउथ अफ्रीका में रंग भेद के आधार पर लोगों के साथ किस प्रकार का व्यवहार होता था, आप इस बारे में अगर हमारे, अ, छात्रों को बताएंगे तो ये उन्हें जानकर अच्छा लगेगा और उनकी जानकारी भी इस विषय से संबंधित बढ़ेगी।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल, जैसे कि हमने बताया apartheid system it is a system which is based on like discrimination based on the we can say that skin colour, कि there were people who were classified uh, based on skin color, white people, non-white people and the colored people.
hmm. hmm. hmm.
White people जो यूरोपियन पीपल थे जो वहाँ पर आ, अपना व्यापार करने के लिए आए थे, but they got settled there and वहाँ पर वो लोकल रूलर बन गए और उन्होंने ये वाला सिस्टम लेकर आए, रंग भेद की नीति का सिस्टम लेकर आए।
okay. hmm. जी। हम्म।
तो हम ये देखते हैं कि रंग भेद की नीति के आधार पर किस प्रकार का भेदभाव किया जाता था, जैसे कि सेग्रीगेशन पॉलिसी, अपार्थाइड मतलब अपार्ट होना, अलग कर देना।
जी।
तो कुछ समूहों के साथ इस तरीके का बर्ताव किया जाता था कि उनको सिस्टम से ही अलग माना जाता था।
हम्म।
जैसे कि अगर आप एग्जाम्पल देखें तो example of racial discrimination in South Africa, कि उनको वाइट एरिया, एरिया डिवाइडेड थे, सेपरेटेड थे, white area people, white area की जगह पर उनको ब्लैक पीपल्स को, कलर्ड पीपल को बिल्कुल भी अलाउ नहीं था।
हम्म। जी।
और अगर उन्हें जाना होता था तो उनको परमिशन की ज़रूरत पड़ती थी। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देखेंगे ये साइन लगे हुए हैं, डेंजर है ना, साइन बोर्ड इस तरीके से वहाँ पर हुआ करता था कि अगर इन केस अगर कोई गलती से ब्लैक पीपल वहाँ एंटर कर जाता था तो उनको वहीं पर ही मार दिया जाता था या उनको लापता घोषित कर दिया जाता था।
हम्म। हम्म।
तो सेपरेट पब्लिक प्लेसेस, तो इसका एक एग्जांपल आप दे सकते हैं कि पब्लिक प्लेसेस सेपरेट थे।
जी।
पब्लिक प्लेसेस को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जैसे कि पार्क है, टैक्सी, ट्रांसपोर्टेशन है, वहाँ पर ब्लैक के लिए अलग और हमारे जो वाइट हैं उनके लिए अलग।
हम्म। हम्म।
तो इस तरीके का भेदभाव करना it's such a such a bad thing, such a bad practice we can say that in society. जब हमसे भी कोई इस तरीके का व्यवहार करता है तो हमें कैसा लगता होगा।
जी। जी, बिल्कुल। अ, इसी बारे में मैम आपसे अगला प्रश्न मेरे खुद के मन में ये, अ, ज़ाहिर हो रहा है कि, अ, जब ये भेदभाव की नीति ख़त्म की गई, संविधान में सुधार किया गया, तब, अ, ऐसे में साउथ अफ्रीका में दोनों पक्षों के नए संविधान जब बनाए गए तो वो क्या सहमति पर बने होंगे?
देखो, जब इस ये रंग भेद की नीति इतनी अपनी चरम सीमा पर थी तो जाहिर सी बात है कि विरोध, प्रोटेस्ट होना लाजमी था।
जी।
और नेल्सन मंडेला इनमें से एक थे। उन्होंने अपने साथियों के साथ सभी लोगों को एकत्रित किया और इस रंगभेद की नीति के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई।
हम्म।
इसके अंदर अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, वहाँ का जैसे कि हम भारत के अगर एग्जाम्पल लें तो भारत में जिस तरह से राष्ट्रीय आंदोलन में राष्ट्रीय कांग्रेस ने उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, इस तरीके से अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस भी एक मूवमेंट के रूप में सामने आई जो इस सिस्टम के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई।
जी। जी। हुँ। जी।
और इसको साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट ने, जो South Africa government means like उधर की जो वाइट रेशियल गवर्नमेंट थी, उन्होंने इस इस तरीके के एसोसिएशन, इसी तरह के ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर दिया था।
हुँ। जी।
और जब इस तरीके का इतना ज़्यादा अग्रेशन हुआ लोगों में, तो आखिरकार उनको वाइट रेशियल गवर्नमेंट को
जी।
क्या करना पड़ा अपना, सो उन, उन्हें लगा कि they could no longer keep the blacks under their rule through repression, कि वो ज़्यादा लंबे समय तक इस नीति के साथ ब्लैक लोगों को, कलर्ड पीपल्स को आ, उनके ऊपर शासन नहीं कर सकते।
hmm. जी। जी।
तो उन्होंने एक नए संविधान का रास्ता उनको दिया कि, और ये एक इस तरीके से ये वाला भेदभाव वाला सिस्टम ख़त्म हुआ और दोनों ओप्रेसर जो थे और जो सताए गए लोग थे, दोनों ही मिलकर अब संविधान बनाने की राह उन्होंने पकड़ ली थी।
हुँ। हुँ। जी।
लेकिन अब क्वेश्चन ये उठता है कि अब जब दोनों लोग एक साथ मिलकर संविधान बनाएंगे तो क्या ऐसा संविधान बन पाएगा?
हुँ। जी।
क्योंकि एक में वो थे जो वाइट पीपल और एक अब देखते हैं नॉन वाइट पीपल, इन दोनों ने मिलकर जो संविधान बनाया उसके अंदर आ, उन दोनों पार्टियों के अपने अपने संशय थे, अपनी अपनी शंकाएं थी क्या ऐसा संविधान बन पाएगा।
हुँ। जी।
वाइट पीपल को चिंता थी कि कहीं ब्लैक पीपल अगर शासन में आते हैं और आ, उन माइनॉरिटी के अधिकार, प्रॉपर्टी अगर उनकी छीन ली जाती है तो वो फिर वो भी उनके साथ भेदभाव होगा।
हुँ। जी।
और अपने जो नॉन वाइट पीपल थे, ब्लैक पीपल थे, उनके अपने अलग शंकाएं थी कि किस तरीके से अगर वाइट पीपल
जी।
जो अगर डेमोक्रेसी आती है और डेमोक्रेसी में मेजोरिटी रूल नहीं माना जाता तो फिर उस डेमोक्रेसी, उस नए कॉन्स्टिट्यूशन का कोई भी फ़ायदा नहीं है।
जी।
तो इन दोनों ने मिलकर क्या किया, समझौते किए।
जी। हुँ।
समझौता ये हुआ कि मेजोर डेमोक्रेसी में मेजोरिटी रूल माना जाएगा, सिर्फ मेजोरिटी के रूल पर ही सारे डिसीजन नहीं लिए जाएंगे, लेकिन साथ में ही माइनॉरिटी के जो राइट्स हैं वो भी प्रोटेक्ट होंगे और वन वोट वन पर्सन होगा।
जी। हुँ। जी, मैम जी, मैं ये जानना चाहूँगी कि ये तो बात हुई साउथ अफ्रीका की, लेकिन अ, आज़ादी के बाद जब भारत ने अपने संविधान अ, का निर्माण करना चालू अ, शुरू किया या फिर अ, भ- भारत में संविधान निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई, तो क्या उन्हें भी इन्हीं परिस्थितियों का, इन्हीं चैलेंजेस का सामना करना पड़ा था?
तो जिससे सभी लोग, हाँ जी।
जी।
हाँ जी, बिल्कुल। परिस्थितियाँ तो समान तो नहीं बोल सकते, विषम परिस्थितियाँ ज़रूर थी।
जी।
जैसे कि उस टाइम पर भारत पार्टीशन को झेल रहा था और आप देख सकते हैं पार्टीशन के बाद जो परिणाम सामने आए वो बहुत ही दयनीय थे।
हम्म।
बहुत सारे लोग बेघर हो गए, बहुत दस लाख के करीब लोग दोनों बॉर्डर की साइड मारे गए।
जी। हम्म हम्म।
तो ऐसी स्थिति में संविधान निर्माण का कार्य भी चल रहा था।
जी।
तो हम ये देखते हैं कि परिस्थितियाँ दोनों ही देशों के लिए बड़ी ही चुनौतीपूर्ण थी, लेकिन हमने उस पर विजय प्राप्त की। और वो विजय प्राप्त कैसे की? जो हमारा अनुभव रहा राष्ट्रीय आंदोलन से, क्योंकि हम सिर्फ राष्ट्रीय आंदोलन में अपने देश को स्वतंत्र कराने के लिए ही नहीं लड़ रहे थे, बल्कि हम इसीलिए भी लड़ रहे थे कि हम एक सुनहरा भविष्य देख रहे थे और हम उसी वक्त से प्रयास कर रहे थे कि किस तरीके से किस तरीके से हम अपने देश के लिए एक नया संविधान जब बनाएं तो उसका स्वरूप क्या होगा।
जी। हम्म।
तो ये प्रक्रिया हमारी आज़ादी से पहले ही स्टार्ट हो गई थी, जिसमें हम दो डॉक्यूमेंट्स को महत्वपूर्ण मानते हैं।
जी। हम्म।
1928 का जो नेहरू रिपोर्ट थी उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्ट तैयार हो चुका था।
जी।
आ, उसके बाद 1931 में कराची अधिवेशन में और संविधान का स्वरूप कैसा होगा वो लगभग तय हो गया था।
हम्म।
और इसमें जो मूल्य निकले हैं वो हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में जो हमारे आ, आ, हम जिसके लिए लड़ रहे थे उन्हीं से प्रेरित होकर हमने उन मूल्यों को अपने कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया।
जी।
देखते हैं making of the Indian constitution under difficult circumstances, partition.
hmm.
Second है merger of princely states in Indian Union.
जी।
अब दूसरा हमारा जो कठिन परिस्थितियाँ थी वो ये थी कि प्रिंसली स्टेट्स का मर्जर, ये प्रिंसली स्टेट्स का मर्जर करना कि ये भी और भारतीय संघ में, तो हम देखते हैं कि किस तरीके से ये बहुत ही कठिन काम था।
जी। हम्म। जी।
यहाँ पर हम समझाना चाहेंगे कि प्रिंसली स्टेट बच्चे आ, क्या होता है। प्रिंसली स्टेट्स जैसे कि जब ब्रिटिशर्स भारत आए थे तो उनके लिए शासन करना आ, इतना इजी नहीं था इतने बड़े देश में। तो उन्होंने प्रशासनिक दृष्टि से भारत को दो भागों में बांटा हुआ था, जिसे एक ब्रिटिश भारत बोले बोलते हैं, दूसरा प्रिंसली स्टेट्स कहा जाता है।
जी। हम्म।
ब्रिटिश भारत में डायरेक्ट शासन था, प्रिंसली स्टेट्स जहाँ पर राजाओं द्वारा शासन होता था, जिसको हम रजवाड़े या रियासत कहते हैं।
जी।
इनडायरेक्टली शासन था, लेकिन ब्रिटिश क्राउन का ही एक तरीके से अप्रत्यक्ष रूप से शासन था, जहाँ पर रक्षा के मामले, संचार के मामले, विदेशी मामले सब ब्रिटिश क्राउन के पास थे।
हम्म।
तो जब भारत आज़ाद हुआ तो ये लगभग पाँच सौ पैंसठ के लगभग रियासतें थी।
जी।
इनको भारतीय संघ में शामिल करना और उसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशन बनाना ये अपने आप में बड़ा चैलेंज था। और भारत इतना ह्यूज है, इतना डाइवर्स है, उन सबके हितों को देखते हुए कोई नियम कानून बनाना ये भी एक बड़ा चैलेंज रहा।
जी।
द पाथ टू कॉन्स्टिट्यूशन हमने यहाँ पे डिस्कस किया 92, 28 और 1931 के डॉक्यूमेंट्स को, जिनमें हमने देखा कि क्या हमने इंक्लूजन किया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में universal adult franchise, right to freedom, equality, protecting protecting the right of minority,
ji.
the constitution assembly. अब सवाल ये आता है कि संविधान कौन बनाता है?
हम्म।
संविधान क्या एक व्यक्ति बनाता है या समूह बनाते हैं?
जी। हम्म।
तो यहाँ पर हम स्पष्ट करेंगे कि जो संविधान है संविधान सभा द्वारा बनाया जाता है। ये संविधान सभा आ, हमारे जनता द्वारा चुनी हुई जनप्रतिनिधि की एक सभा है और ये इसका काम संविधान लिखने का था और जो भी संविधान सभा में जो भी डिस्कशन विचार विमर्श हुए इस असेंबली के सदस्यों ने इसमें पार्टिसिपेट किया।
हम्म।
और जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का निर्माण हुआ, ये जुलाई में गठित हो गई थी, जुलाई 1946 में, और 46 में उसके इसके दिसंबर में नाइन नाइन दिसंबर 1946 में इसकी पहली बैठक हुई थी, जिसमें nominated chairman of constituent assembly doctor Sachchidanand Sinha.
जी।
ये हमें ध्यान देना है कि सच्चिदानंद सिन्हा ये नॉमिनेटेड चेयरमैन थे, इलेक्टेड नहीं थे।
हम्म।
होता है ना जैसे कई बार अगर हम बच्चे भी रिलेट कर पाएंगे, जब नई क्लासरूम होती है तो क्लास टीचर्स कुछ दिनों के लिए ऐसे ही किसी बच्चे को मॉनिटर बना देती है, फिर बाद में डिसाइड करती है कि रियल क्लास मॉनिटर कौन होगा, है ना।
हम्म। जी। जी।
तो वैसे ही जब हमने शुरुआत में जब सभा में बैठे तो इनको वैसे ये बहुत ओल्ड, सभी सदस्यों में सबसे ओल्ड पीपल थे, तो इसीलिए उनको उम्र दराज होने के नाते भी इस सभा का सदस्य अध्यक्ष चुन लिया गया, बना लिया गया।
बनाया गया, जी।
और इसके जो हम देखते हैं कि राजेंद्र प्रसाद ये इसके परमानेंट अध्यक्ष रहे, जो इलेक्टेड रहे, और इनका योगदान बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे संविधान सभा में।
हम्म।
जो पूरी चर्चा के दौरान इनका जो संयम रहा और जो सामंजस्य बिठाना सभा के बीच में वो काबिल तारीफ़ रहा, और ये हमारे पहले राष्ट्रपति भी रहे।
जी।
और संविधान सभा क्या इसके जो मेंबर्स थे 389 डिसाइडेड थे कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगी उसमें 389 टोटल मेंबर होंगे।
हम्म।
ये था हमारे ब्रिटिश, जब हम अंडर ब्रिटिश रूल थे।
जी।
जब आज़ादी के बाद जब भारत पाकिस्तान दो भागों में हमारा देश बट गया तो उसके बाद इसकी सदस्य संख्या कम हो गई, 299 रह गई।
हम्म।
तो उसमें जब हमने देखा कि किस तरीके से जब संविधान सभा की बैठकों से काम नहीं चलने वाला था, इसके लिए हमने कुछ समितियां भी बनाई ताकि उस उस उसमें जो जो विशिष्ट समितियां थी उसमें अलग से चर्चा करके हर पहलू पर विचार करके कोई नियम कानून देश के लिए बने।
जी।
तो हमारी जो महत्वपूर्ण जो कमेटी थी वो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, और जो जिसके अध्यक्ष हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर रहे हैं।
जी।
और इसका जो फैक्ट्स यही है कि टोटल मेंबर हमारे 299, कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्टेड 26 नवंबर 1949 और ये 26 जनवरी 1950 को इफेक्ट में आया। और प्रेजेंट जो आर्टिकल है हम देख सकते हैं कि 395 और पार्ट 22 शेड्यूल 8, ये उस वक्त के हमारे जो संविधान बनकर बनकर तैयार हुआ था, जिसको दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे।
जी। जी।
इतनी लंबी चर्चा करने के बाद ये संविधान सामने आया था। ये विश्व का सबसे लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है।
जी।
और इस इस तरीके से हम देखते हैं कि जो भारत का संविधान है वो किस तरीके से हमारे देश को चलाने में उसकी भूमिका रही है।
जी।
और संविधान जब बनता है तो कोई ना कोई बुनियादी मूल्य होते हैं, है ना।
जी।
जैसे कि हम देखते हैं कि मूल्य, इसको हम बोल सकते हैं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अपने बारे में बताएं तो आप अपना नाम पहले बताएंगे, अपना परिचय देंगे। तो ऐसे अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानना चाहते हैं, देश के बारे में जानना चाहते हैं, तो हमें उसके बारे में उसका परिचय हमारे प्रियम्बल से मिलता है, प्रस्तावना से मिलता है।
जी। जी।
और जो ये प्रस्तावना आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये आ, हम अमेरिका के संविधान, अमेरिका की प्रस्तावना से प्रेरित है। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ जिन्होंने प्रियम्बल का कॉन्सेप्ट वहाँ से लिया है, तो हमारा भी वहीं से हमने इंस्पायर होके ये प्रियम्बल लिया, इसका कॉन्सेप्ट लिया है।
हम्म।
जैसे we the people of India.
जी। अ, सविता मैम, वाकई ये फैक्ट्स जानना अपने संविधान के बारे में बहुत रोचक लग रहा है। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो हमें आपके माध्यम से इस चैप्टर को पढ़कर मिल रहे हैं। मुझे लगता है बच्चे भी इन सभी चैप्टर्स को पढ़कर जानकर इन बातों को समझ रहे होंगे। सविता मैम, एक प्रश्न और पूछना चाहेंगे आपसे। अ, हम चाहें तो इस जो हमारा ये संविधान है इसमें समय-समय पर जो बदलाव किए जाते हैं, अमेंडमेंट्स किए जाते हैं, इससे रिलेटेड जो ये बात है उस पर हम आना चाहेंगे।
हाँ, जैसे कि हम देखते कि जो संविधान बन बन गया हमारा इतना टाइम पहले, जिसको हम सात दशक पहले बोल सकते हैं, आ, और क्या ये स्टेटिक है, क्या ये एक तरीके से इसमें बदलाव हो सकता है या नहीं हो सकता, या हम इसे एज इट इज़ फॉलो कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो हमारे संविधान में ये प्रावधान है और ये संविधान ही प्रावधान देता है कि किस तरीके से हम इसको बदल बदल सकते हैं, इसमें संशोधन कर सकते हैं।
जी।
जब हम संशोधन की बात करते हैं तो ये हमारे संविधान को जीवंत बनाता है, एक लाइव डॉक्यूमेंट बनाता है, क्योंकि समय और परिस्थितियों के अनुसार चीज़ें बदलती हैं और उसके अनुसार नियम कानून भी बदलने चाहिए।
हम्म। जी।
जैसे कि हम देख सकते हैं कि अभी आ, नारी शक्ति वंदन करके एक हमारा बिल पास हुआ है लोकसभा में और राज्यसभा में।
जी।
ये संशोधन का ही एक रूप है कि हमने किस तरीके से नारियों को जो अधिकार मिलना चाहिए था वो हमें अब जाके वो बिल पास हुआ है कि थर्टी थ्री परसेंट
जी। जी।
थर्टी थ्री परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए, हमारी विधायिका में हमारी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए।
जी।
तो हम ये देखते हैं कि इस तरीके के जो संशोधन है टाइम टू टाइम होते रहें तो ये हमारे संविधान को जीवंत बनाता रहता है।
जी।
तो प्रियम्बल, हम इसकी प्रियम्बल की हम बात कर रहे थे, तो ये प्रियम्बल है जो हमारे बुनियादी मूल्यों को रिप्रेजेंट करता है।
जी।
और जैसे कि we the people of India, इससे ये पता चलता है कि जो संविधान बना है वो हमारे देश के लोगों ने ही बनाया, हमारे देश की जनता ने ही बनाया, किसी एक्सटर्नल शक्ति का वहाँ पर कोई भी रोल नहीं है।
जी।
सॉवरेन, हम सॉवरेन हैं, संप्रभु हैं।
जी।
संप्रभु का मतलब है जब हमारा आ, हमारा अधिकार होता है हमारे देश के निर्णय निर्माण प्रक्रिया में, कोई बाह्य शक्ति का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता।
जी।
सोशलिस्ट, समाजवादी, समाजवादी जो प्रियम्बल में जो ये वैल्यू है वो ये दर्शाती है कैसे हम जो वेल्थ है as a whole society generate करते हैं।
जी। जी। जी, जैसे कि आप बच्चों जान रहे हैं इस चैप्टर में संविधान के बारे में हम पढ़ रहे हैं। संविधान की रचना से संबंधित जब हम जानते हैं तो वाकई ही अपने आप में एक रोचक बात होती है इस बारे में जानना, पढ़ना। और कितना अच्छा है जब हम जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 को भारत का गर्वनीय संविधान लिखा गया और इस बात के बारे में जानकर वाकई बहुत अच्छा लग रहा है। हम जान रहे हैं अमेंडमेंट्स के बारे में जो समय-समय पर संविधान में बदलाव होते हैं। जी सविता मैम।
जी, आपने बताया कि 26 जनवरी 1950 का ये दिन जो हमेशा यादगार रहता है, गणतंत्र दिवस, रिपब्लिक डे के रूप में हम इसको मनाते हैं। और इससे पहले 26 नवंबर
हम्म।
इसको भी हम सेलिब्रेट करते हैं संविधान दिवस के रूप में, जो अभी हमारे नेक्स्ट मंथ ये आने वाला है।
जी। जी।
और स्कूलों में ये बड़े ही उत्साह से मनाया जाता है। इस इससे रिलेटेड कई क्विजेस पूछी जाती हैं और कई तरह के प्रोग्राम प्रोग्राम किए जाते हैं जिसमें बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और हमारे जो महान कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बारे में हमें पता चलता है कि इसकी वैल्यू क्या है, कि बिना कॉन्स्टिट्यूशन के क्या कोई किस किसी देश का शासन चल सकता है या नहीं।
जी।
लोकतांत्रिक जो शासन है उसमें संविधान की बहुत ही वैल्यू है। और क्योंकि अगर हम देखें कि जो अलो अलोकतांत्रिक जो देश हैं वहाँ पर संविधान अगर है भी तो एक एक डॉक्यूमेंट ही है ओनली, क्योंकि वहाँ पर फॉलो नहीं होता।
जी।
और हमारा संविधान इसीलिए हम इसको महान बोलते हैं क्योंकि हमने 1950 से इसको बनाया और अभी तक ये चल रहा है और इसमें हम संशोधन करते जा रहे हैं, लेकिन वो रीराइट नहीं हुआ है।
बिल्कुल। जी।
रीराइट नहीं होने का मतलब क्या है? रीराइट नहीं होने का मतलब ये है कि हमारे संविधान पर सभी वर्गों की, सभी समूहों की, सभी विचारधारा के लोगों की सहमति हुई है।
हम्म।
हालांकि मतभेद होते रहे हैं, लेकिन जो बुनियादी जो हमारे मूल्य हैं जैसे कि सोशलिस्ट, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये इस पर सबकी आम सहमति बनी रही है, जिसके कारण जो भी संविधान का कोई कानून, कोई नियम पास होता है वो इन्हीं वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए पास होता है।
जी। जी, जी हाँ बच्चों, वाकई जब आप ये जान रहे हैं तो आपको रोचक तो लग ही रहा होगा कि हमारे संविधान को जो है नवंबर में ही तैयार कर लिया गया था, लेकिन क्योंकि हमें 26 जनवरी 1930 की महत्वता को बनाना था तो इसे लागू 26 जनवरी 1950 के दिन से किया गया। लेकिन स्कूलों में या फिर जो सरकारी संस्थान हैं उन दिनों में इन दिनों की महत्वता को बनाने के लिए ये भी समय समय पर दिन मनाए जाते रहते हैं। जैसे सविता मैम से हम जान रहे हैं इस इस चैप्टर के बारे में। सविता मैम, संविधान विषय से जुड़ी और भी कुछ बातें हम आपसे जानना चाहेंगे।
हाँ जी, जो संविध जैसे कि हमने देखा कि कोई भी संविधान क्यों बनता है, उसका निर्माण कैसे होता है, उसके पीछे बुनियादी मूल्य होते हैं और बुनियादी मूल्य हमारे ऐसे मूल्य हैं जिनको बदला नहीं जा सकता। अभी हम संशोधन की बात कर रहे थे, तो क्या हम इन जो प्रस्तावना के जो हमारे लोकतांत्रिक मूल्य, क्या इनको भी हम बदल सकते हैं?
जी। हम्म।
तो ये है कि हम इनको नहीं बदल सकते। इसका ढांचा अगर हमने बदल दिया तो पूरा स्ट्रक्चर ही बदल जाएगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का।
जी।
मान लीजिए अब हम इसमें से डेमोक्रेटिक वर्ड हटा देते हैं,
जी।
इसमें से हम डेमोक्रेटिक वर्ड हटा देते हैं तो हमारा शासन लोकतांत्रिक नहीं रहेगा, निर्णय निर्माण की प्रक्रिया लोकतांत्रिक नहीं रहेंगी, तो हम कैसे जो जिस शासन की हमने कल्पना की थी वो हम रख पाएंगे।
जी।
तो हमारे संविधान में ये प्रावधान है कि हम बेसिक जो हमारे मूल्य हैं, बुनियादी जो सिद्धांत है वो ना बदलें, बाकी इसमें समय समय पर हम बदलाव करते रहें और समय समय पर इसमें संशोधन करते रहें।
जी।
जैसे कि हमने राइट टू प्रॉपर्टी जो हमारा पहले मौलिक अधिकार था उसको हटा दिया गया, क्योंकि हमें आ, उसको हमें आ, समय और परिस्थिति के अनुसार उसमें हमें देखना था कि किस तरीके से जो भूमिहीन है उनके लिए आ, उनके लिए कल्याणकारी कार्य करने हैं।
जी। हम्म। जी।
तो जब ये वाला जो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी था वो बीच में आ, एक तरीके से ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर रहा था, तो हमने उसको रिमूव कर दिया। तो समय और परिस्थिति के अनुसार जैसे हमें लगता है कि अगर हमें कल्याणकारी कार्य करने हैं तो उसके अनुसार हम संविधान में समय समय पर बदलाव करते रहते हैं।
हम्म।
तो संविधान जो है वो हमारी जनप्रतिनिधि जो थे उनके द्वारा चुने गए सदस्य उसमें थे, उनके द्वारा बनाया गया था।
जी।
तो इसमें आम सहमति हम इसमें देखते हैं कि किस तरीके से आम सहमति, ये सिर्फ उन्हीं के कुछ लोगों के द्वारा बनाया गया नहीं था, बल्कि सभी समूहों की, सभी वर्गों की इसमें सहमति थी।
जी।
और हम ये देखते हैं कि इस और इसकी जो महानता है, जो इसकी महत्ता है, और वो इसीलिए भी है क्योंकि जो ये डॉक्यूमेंट्स है वो इतना ट्रांसपेरेंट है, इसकी हर बहस, हर वर्ड्स रिकॉर्डेड हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और किस तरीके से हम देखते हैं कि इसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स के नाम से इसको संजो के रखा हुआ है।
जी।
और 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 इसकी अगर आप देखना चाहें तो किसी भी बहस को, किसी भी अगर नियम कानून में कोई भी हमें शंका होती है तो हम डिबेट्स पर जाते हैं और उसके पीछे का डिस्कशन क्या था, उसके पीछे की क्या वैल्यूज़ थी, उसको मद्देनज़र रखते हुए हम आ, इन डिबेट्स पर चर्चा इन इन डिबेट्स पर चर्चा करते हैं और फिर दोबारा से अपने संविधान की व्याख्या या समीक्षा करते हैं।
हम्म।
तो हम देखते हैं कि किस तरीके से जो संविधान है वो उसका निर्माण और उसका जो वैल्यू है वो इसके हमारे बुनियादी नियमों पर ही आधारित है।
जी। जी, ये यही हमारे संविधान की सबसे खूबसूरत बात है कि इसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी है, इसका लचीलापन, इसमें जो समय-समय पर अमेंडमेंट्स होते रहते हैं, बदलाव होते रहते हैं, संशोधन है, ये सभी भारत देश के संविधान को, भारत गणराज्य के संविधान को अपने आप में और भी खूबसूरत बनाते हैं। इस सेशन के लिए, इस खूबसूरत सत्र के लिए, Social Science का जो ये सत्र रहा है, इसके लिए मैं यहाँ पर सविता सागर मैम का बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। आप हमारे साथ जुड़ी सविता मैम, आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं पॉलिटिकल साइंस DESS NCERT नई दिल्ली से, और आपका शुक्रिया अदा। धन्यवाद ma'am.
Thank thank you ma'am, thank you आपका।
एक और सूचना जो आपके पाठ्य पुस्तकों के संबंधित है और ये बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने अपने शैक्षणिक स्तर 2023-24 के लिए अपनी बुक्स ऑर्डर नहीं की हैं तो आप ये हमारे सेल्स काउंटर्स, ये सभी सेल्स काउंटर की डिटेल आपकी स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रही हैं। नई दिल्ली, कोलकाता, गुवाहाटी, अहमदाबाद में है। इनसे आप संपर्क करके अपनी बुक्स घर बैठे ही मंगवा सकते हैं। कोई भी डिलीवरी चार्जेस इन पर नहीं लिया जाता। ये सेल्स काउंटर सुबह साढ़े नौ से शाम छः बजे के तक रहते हैं और सभी अवकाश के दिनों में भी ये कार्य करते हैं। आप इन बुक्स की सॉफ्ट कॉपी या फिर पीडीएफ वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको एनसीईआरटी, ई पाठशाला, दीक्षा या फिर मोबाइल ऐप को चुनना होगा। अधिक जानकारी के लिए N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N पर विजिट करें और आगे के सत्र भी इसी प्रकार इंटरेस्टिंग होंगे और आपके ज्ञान को बढ़ाने वाले हैं। तो यूं ही जुड़े रहें ई विद्या चैनल्स के माध्यम से। मुझे यानी सृजन राजपूत को दीजिए अनुमति। नमस्कार।